नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। तो आज हम देखेंगे C programming के लिए सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना। वैसे तो आप चाहें तो टर्बो सी, Dev C या और कई सारे सॉफ्टवेयर हैं जो डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर ऑनलाइन compiler का इस्तेमाल कर सकते हैं जैसे हैकर रैंक, GDB online वगैरह। पर मैंने पर्सनली Dev C download किया है क्योंकि टर्बो सी बहुत पुराना यूज़ होता है, लेकिन उसमें थोड़ा प्रॉब्लम्स आती है जब हम प्रोग्राम्स लिखते हैं, कॉपी अगर कुछ कॉपी करना होता है हमें, या फिर देखा जाए तो थोड़ा सा यूज़र फ्रेंडली नहीं है, ऐसा कहा जा सकता है। तो इसलिए मैंने Dev C download किया। आप चाहें तो ऑनलाइन यूज़ करें, पर मैं कहूँगा कि आप Dev C या ऐसा कोई भी एक सॉफ्टवेयर डाउनलोड करें, क्योंकि वो आम जनरली आपको यूज़ आएगा आगे, अगर आपको कोई प्रोजेक्ट बनाना है या आगे आप जब कॉलेज में यूज़ करेंगे और एडवांस कोडिंग करेंगे तो जनरली आपको फ़ाइल इंपोर्ट करना वो सब चीज़ों के लिए एक रफ़ आइडिया मिल जाएगा। ये यूज़ करेंगे तो थोड़ा अच्छा रहेगा। देखिए यहाँ न्यू जाके सोर्स फाइल, तो ये मेरा फाइल क्रिएट हो गया। अब यहाँ टाइप हो, अब यहाँ टाइप हो सकता है। और जब हम आगे C programming सीखेंगे तो देखेंगे कैसे कलर चेंज होता है, जिससे आपको सिंटैक्स का पता लग जाता है। तो उससे क्या होता है कि आपकी गलती होने के चांस कम होते हैं। ये चीज़ टर्बो सी में भी है कलर चेंज होने वाली, पर इसमें जो ब्रैकेट्स को ट्रेस करना वो सब थोड़ा इजी है, तो इसलिए मैं ये सजेस्ट करता हूँ। देखिए अब मैं बता देता हूँ ये कहाँ से डाउनलोड करते हैं। आप गूगल पे जाएंगे तो ये देखिए डाउनलोड Dev C आपको सर्च करना है। उसके बाद ब्लड ये सॉफ्टॉनिक डॉट कॉम पर आ जाइए। फ्री है, फ्री में आप डाउनलोड कर सकते हैं। मैंने कर लिया इसलिए मैं नहीं कर रहा हूँ। अदरवाइज़ ऑनलाइन compiler देखिए एक एग्जांपल है, ये GDB compiler है। ऐसे बहुत compiler है, हैकर रैंक, हैकर अर्थ, आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए इसमें जैसे ये एक छोटा सा प्रोग्राम लिखा हुआ है, ये सब हम सीखेंगे बाद में। अब आप इसे रन करते हैं तो ये कंपाइल होगा, तो ये देखिए ये प्रिंट हो गया। तो आप ये भी यूज़ कर सकते हैं, पर अच्छा रहेगा अगर आप कोई सॉफ्टवेयर डाउनलोड करें। पर यदि आप चाहें कि नहीं मुझे वो नहीं यूज़ करना है तो भी चलेगा, कोई समस्या नहीं है। तो आज के लिए इतना ही। अगले वीडियो से हम शुरू करेंगे C programming के बेसिक सीखना, फिर धीरे-धीरे हाई प्रोग्रामिंग तक जाएंगे, ताकि आप बेसिक C programming आप सीख जाएं, क्योंकि C programming काफ़ी ज़रूरी है। आप जानते हैं इंजीनियरिंग कॉलेजेस में पहले C programming सिखाई जाती है, और यदि आपको काफ़ी पहले की एज से आता है या आपको अभी सीखना है तो ये वीडियो आप, ये कोर्स आपके लिए है। तो तब तक के लिए ध्यान रखिए अपना। Bye, take care.